हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमीर जम्मू कश्मीर पर बड़ा बयान देते हुए राजे से धारा 370 हटाने को लेकर अमिच्छा के हलान के बाद सही राजे सभा में हंगामा समझ किया है इस मामले को लेकर बॉलिवुड के भी कई स्टाल्स ने अपना रियाक्शन दिया है वही ऐसे में विबाकी से अपना बयान रखने वाले बॉलिवुड क्रिटिक क्यार के कैसे पीछे रह सकते हैं इस मामले पर ट्वीट करते वे उन्होंने लिखा है तो इस तरह कियार के ने इस मामले को लेकर पीएम मोदी का सपोर्ट किया है साथ ही उनका ये ट्वीट भी काफी वारल हो रहा है उनके स्ट्वीट पर कई लोग उनका सपोर्ट तो कर रहे हैं लेकिए इन सब के बीच लोगों ने क्यार के को निशाना बनाया है कुछ का कहना है ये गिरगिट ने रंग कैसे बदला है कल तक जो बोलता था और आज उनहीं मोदी जी की तारीफों में कसीदे पढ़ रहा है कुछ गरबढ है तया तो कुछ लोग कह रहे हैं आजकल सेंस वाली बात कर रहा है तो कुछ तो गरबढ है वहीं एक यूजर ने कहा है भाई देख ले तेरे अकाउंट किसी ने हैक कर लिया है वरना तेरे अकाउंट से ऐसे ट्वीट्स तो इस तरह लोग उनकी बातों पर सहमती जताते हुए क्यार के पर तंज भी कस्ते नज़र आ रहे हैं एक तरह से देखा जाये तो लोगों का कहना गलत नहीं है अगर वो अपने वादा को पूरा नहीं कर रहे थे अब वो उन्हें अपना वादा पूरा करने के लिए पसंद करते हैं क्योंकि उन्होंने आर्टिकल 370 को समाप कर दिया और अगर वो अपना दूसरा बड़ा वादा भी पूरा करेंगे और राममंदर बनाएंगे तो वो उनके सपोर्ट में रहेंगे क्योंकि लोगों ने उन्हें अपने वादों के लिए ही वोट दिया था वहीं एक ट्वीट में उन्होंने कहा है अब यदि कोई सुन्दर कश्मीरी लड़की मेरे साथ शादी करने के लिए तयार है तो मैं वहाँ एक बड़ा बंगला खरीदने के लिए तयार हूँ आईए प्रित्वी पर जन्नत में ही एक सुन्दर जीवन जीए वेल तो बात करें कश्मीर की तो वहाँ एक अजीब सी सिच्वेशन बन गई है जहां एक तरफ कश्मीर के पुर्व मुख्य मंत्री महबुबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला को नजर बंद कर दिया गया है वही श्रीनगर जिले में धारा 144 लागू कर दी गई है जिससे शहर के सभी स्कूल और कॉलेज बंद है जम्मु कस्मीर के लिए जो कुछ भी चर्चा कर दिया हूँ और नहीं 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 जवाब देने के लिए तयार हूँ अज़ प्रकूला में जो बंद गुल्म नभी जी शुनिये भूत अबन इंपक्रिश कर देना हूँ ही वहो पूंट अपक्रिश जिसे जिससे रख प्रिच्णने ग्रौन को अडरी में ऑन से अग्लिकार लिए नहीं ज़यर प्रूंटल्बन के लिए हूँ प्रुपे अबाद जाये आप बात जाये। कर दो प्रुपे अबाद जाये। में जीक्रावी छ давно जूससी आवसी άउ SJ बulen उन इसकेまあ बिदिक चाहू खिर उन उन बनंसे ये इधे वहाँ फroseव तर रा सिर्च डिव और प्रशड किशन तो प्रूज से अप्रिज विल्स लिए पी ट्रीड ऐसे इस बीड थे पी फार से अविल्स को लुट्ट अंपर इस थे उन्पनज इस लिए थे there is a reason, I do admit, that members need time to read it. So even after the minister introduced the bill, the members will be given an opportunity to give amendments up to 12.30 today. Any member on any bill, they can give amendments. Then there will be also time available to you even to study also before you speak. That arrangement has been made, and I am saying it of share, it will go on record. Members can, once the bill is introduced, members can move amendments and also start applying their mind. Because we have only two days left, so we have to understand the importance. He is capable, I heard him, and also I have taken it positively. So it is not only that bill, there are two bills and one resolution also. Once they come before you, then you start reacting on that. Armistice, you are the leader of the opposition, you are well aware of the rules, you raise the relevant point. It is important, country is also taking note of the same, what is happening and all. It is the duty of the government to explain to the house. The home minister told me that he is going to explain it, and he says, now itself he is going to explain it. Let us first hear him, and let the bill also be moved, and then we will discuss. Praise, bhai jaye. You know, aap bhai jaye, bhai jaye, sri amisha, all over home minister. Nothing else is going to go out, other than home minister. Other than home minister, nothing else is going to go out. Praise, siwa jaye, please, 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 sit down. Thank you, sir. दिविजन करना है तो डिविजन मगर मुझे भरोसा है कि चारों चीजे पर एक सहमती हो जाएगी तो हम इस पर चर्चा करकर वोटिंग करेंगे मान्य गुलाम नभी आजाद जी ने जो कहा कि कस्मीर की आद की जो स्तीती है उस पर चर्चा करनी चाहिए मैं उनसे एक ही निव कि उस पर भी मैं जवागी अब मैं एक के बाद एक संकल पॉटिंग करता हूं कि ये सदन अनुछे तीन सो सतर तीन के अंतरगत भारत के राष्टपती द्वारा जारी कीजनेवली निम्नन रिखित अदिस उतनाओं की सिफारीज करता है सम्विदान के अनुछे तीन सो सतर तीन के अंतरगत भारत के सम्विदान के अनुछे तीन सो सतर के खंड एक के साथ पठिट अनुचे 370 के खंट तीन द्वारा परदत सक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपती संसत की सिफारिश पर ये गोशना करते हैं कि ये दिनांग जिस दिन भारत के राष्ट्रपती द्वारा इस गोशना पर अस्तक्सर किये जाएंगे और इस सरकारी इसे सरकारी ग्याजेट में प्रकासित किया जाएगा उस दिन से अनुचे 370 के सभी खंट लागू नहीं होंगे सिवाइ खंट के के नामत कर दुदिधार पढ़ा जाएगा सम्मिधान के समय समय पर संसोदी वीना संसोदे में बाग के जम्मू और गंगोम बहलाग पर लागुए, इस फात के सिरा अनुचेज देज क्लें कि स्टाइफ न açıkवालाग ग्लाओं से के भूबाग में काम्मी के प्रवर्तन अथ्वा कोई अन्य लिखी संधी अथ्वा संजो दे जैसे अनुच्छे 333 के अंतरवत करें तरीकल्पी थो अथ अन्य खा ना हो मैं संकल्प प्रस्थू करता हूं कि यह सबा भारत के राष्ट्रपती की दिनांग 19 बिसेंबर 2019 की उद्धुष्णा के अनुरुप जम्मू और कास्मी की राज्य की विगाई सक्तियाई सदने निमीचों में जम्मू और कास्मी की विगाई तो अजार इनीस को खीकार करें और इसको ग्यक्त करें महादाए मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू और कास्मी तुनगजन गुदेव 2019 को इनस्टापिक करने की अनुमती दिन जाए महादारे, मैं प्रस्ताव करता हूँ कि जम्मू और कस्मीर आरक्षन अधीन यंग 2004 और संखेटन करने वाले गुज़ों को इन्रस्ताफिक करने की परिशन दिन जाए।